मेरे दो पार्सल्स आए हैं, देखो फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया है कुछ सामान अपने लिए। एक पार्सल में तो ये देखो इस तरीके से। ये किसकी दवाई आई है? मेरी है, देखो, रुको रुको रुको। ये तो देखो है, सिर के दर्द के लिए मंगवाई है मैंने। मेरे सिर में दर्द रहता है। दिखाना भी आने पर वीडियो में तो दिखा दूँ। बेटा वीडियो में तो दिखाने दो ना। दिखाओ दिखाओ। और ये देखो, ये मैंने मंगवाया है। ये अपने लिए, ये है आयरन की टैबलेट्स है, फोलिक एसिड। क्योंकि मेरे को लग रहा है कि मुझे आयरन की कमी है मेरी बॉडी में, इसीलिए मैंने मंगवा लिया। ये एक पैकेट ख़त्म कर दूँगी, डेली का एक लूँगी। और ये कभी कभी सिर दर्द हो जाता है, काम भी तो करना पड़ता है, गोली ले लिया करूँगी सिर दर्द की।
दर्द नहीं होता।
इधर आओ, दूसरा खोलते हैं अब हम। ये खोले?
नहीं खोलो।
मैं खोल रही हूँ ना बेटा, रुको।
देखो दोनों ये क्या?
ले लो ले लो। ये हिमालय का पेस्ट है, और भी मंगवाया था।
वाह ये ये क्या लाए हो?
अच्छा है, पेस्ट है बेटा।
ये तो स्लेट है।
हाँ, और ये देखो, हाँ ये मंगवाया है मैंने, एक फैमिली पैक है।
एक और। क्या?
इसका प्राइस मुझे नहीं पता क्योंकि मैं लेके आई हूँ ना, देखने दो।
और नहीं पता। नहीं दे।
ये वन नाइन्टी फाइव का है, देखो इसका रेट।
वाह ये क्या लाया है?
रेड डाबर का पेस्ट ख़त्म हो रखा था हमारे घर में, और एक हिमालय का ले लिया मैंने, मुझे अच्छे लग रहे थे।
चल खोलती है। अच्छा ये खोल। वो ये क्या?
इसमें एक तो बड़ा पेस्ट है, देखने देना बेटा मुझे भी। रेड डाबर का एक छोटा है, साथ में एक ब्रश, ब्रश भी अच्छा दे रखा है।
अच्छा ये भी खोल। ये भी खोल ये भी बस है।
मैं खोल रही हूँ। ये कौन सा है?
ये कौन क्या है?
इसमें नीम है, दांतों के लिए अच्छा रहेगा।
दांती इसमें देख।
मेरी कल शाम वाली जो वीडियो थी उसमें कमेंट्स आ रहे थे कि क्या आपने अपनी मम्मी को हॉस्पिटल में डॉक्टर के दिखा दिया है, आप पता करके बताइएगा। तो आज सुबह मैंने फ़ोन किया था क्योंकि देखिए आप सब भी जानते हो कि मम्मी जब यहाँ से गए थे उस टाइम मम्मी के बुखार था, फीवर था, उनको कुछ वायरल बुखार था और उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी। पैरासीटामोल की दवाई लेने के बाद तो वो घर से गए थे, यहाँ से सफ़र किया था। तो पूछा था मैंने, पापा जी बोलते अब तो उन मम्मी की तबीयत पहले से ठीक है, दवाई उन्होंने दो तीन दिन तो उनको बुखार चढ़ा, बट अब बुखार भी नहीं चढ़ रहा है, आराम कर रहे हैं। पापा जी बोल रहे थे मैं खाना बना बना के तेरी माँ की सेवा कर रहा हूँ और उनको अच्छे से अच्छा खाना बना के खिला रहा हूँ अपने हाथ का बना हुआ, और तेरी मम्मी आराम कर रहे हैं और ठीक है वो, ऐसे बात हुई। और बात और जो थी, और ये बोली पापा जी की मम्मी अब ठीक है और यहाँ हिसार आने की कह रहे हैं तो या तो एक दो दिन में आ, मैं तेरी माँ को छोड़ आऊँगा बस में बैठा के तेरी मम्मी यहाँ पर आ जाएँगे अदरवाइज़ कार में छोड़ आएँगे। ये बात पापा जी ने मुझे बताई। तो यहाँ पे देखिए मैं सारे बर्तन कितने सारे हैं ना इकट्ठे हो रखे हैं, सारे मैं अच्छे से लगा, लगे हाथों सारे धो लेती हूँ, काम तो करना ही है। और एक और बात मुझे करनी थी, देखिए मेरे ऊपर वीडियोस भी बनी और कमेंट्स भी आ रहे थे कि सब्सक्राइबर सर आपसे पैसे क्यों नहीं लेंगे बेडशीट्स के, ऐसा है वैसा है। तो देखिए मैंने वीडियो में ये बोला था कि सर ले को मैं ना बार बार कम से कम चार या पाँच बार बोल चुकी हूँ कि सर मुझे आप ना बेडशीट्स के जितने भी पैसे बने हैं वो मुझे आप बता दीजिए, मैं आपके पैसे दे दूँगी, पेमेंट कर दूँगी मैं ऑनलाइन और डिलीवरी चार्जेस के भी कर दूँगी। तो सर मेरा मैसेज का जवाब नहीं दे रहे थे, तो मैंने ये वीडियो में बोला कि पता नहीं सर मेरे से ले नहीं रहे पैसे। तो आज सर का मैसेज आया था और सर ने बोला है कि वो वो अकाउंट बना देंगे, मतलब जितना भी उनका लगा है बेडशीट्स का, जितने भी चार्जेस हैं और जितनी बेडशीट्स आई थी, उन्होंने बोला कि उनको प्रमोशन वीडियोस बनवानी है। अगर प्रमोशन वीडियोस बन गई तब तो वो उसमें एडजस्ट कर लेंगे बेडशीट्स के पैसे, और अगर प्रमोशन वीडियोस का नहीं बन पाया तो फिर वो बता देंगे कितने रुपए देने हैं बेडशीट्स के। पूरा वो अकाउंट, मैंने कहा सर को, मैंने कहा सर आप अकाउंट पेपर तैयार कर दीजिएगा उसमें, क्योंकि आपके भी कमेंट्स आ रहे थे कि जब आप उससे पैसे नहीं लिए बेडशीट्स के तो आपने सूट क्यों मंगवाए। तो देखिए बेडशीट के पैसे मैं दूंगी, मैंने यही बात वीडियो में भी बोली थी कि मैं किसी के पैसे ना तो रख सकती ना मैं खा सकती, मेरे को देने हैं तो देने हैं। और मैंने यही बोला था कि मैं दूंगी, वीडियो में भी बोला था कि मैं दूंगी, मेरे दिमाग में है कि मुझे देने हैं, लेकिन मैंने ये बोला था वीडियो में कि सर ने अभी तक नहीं लिए हैं। तो मेरे को ये जहाँ तक था कि मैं कहा इकट्ठे पैसे जो भी बनेगा मैं इकट्ठा दे दूँगी। अब जैसे अभी पूरा स्टॉक बेडशीट्स का आया नहीं है मेरे पास, उसमें कुछ दीवान की बेडशीट्स थी वो रहती थी, तो वो अभी आ जाएंगी। सर कह रहे थे नेक्स्ट वीक वो डिस्पैच करवा देंगे, तो मेरे ख्याल से इस महीने आ जाएंगी। तो मेरा पूरा बेडशीट का जो स्टॉक था वो आ जाएगा अब। तो उनका जितना टोटल बनेगा डिलीवरी चार्ज मिला के, वो जैसे मेरी इस मंथ आखिरी में जो सैलरी आएगी यूट्यूब से, तब मैं इस मंथ के आखिरी में सर का वो क्लियर कर दूंगी, बेडशीट के पैसे मैं दे दूंगी। और सूट है देखिए मैंने ज़्यादा नहीं मंगवाए, चार ही सूट मंगवाए हैं, चार पाँच ही हैं, वो सस्ते मिल रहे थे रेट वाइज, और उनके भी पैसे मैं दूंगी। लेकिन पता है क्या होता है, देखो गुजरात से सामान मंगवाने का फ़ायदा ये होता है कि सही सस्ते रेट में मिल जाता है, जैसे कपड़ा, सूट, साड़ियाँ, ये बेडशीट्स, एसी कंफर्टर, कंबल, ये सब सामान सस्ते में तो मिलता है, लेकिन हमें इकट्ठा लेना पड़ता है। जैसे आपको जैसे मेरे को सस्ता तब पड़ेगा जब मैं चार सूट इकट्ठे खरीदूँगी, एक सूट तो रिटेल के प्राइस में ही मिलता है, तो ये बात होती है। तो वो चार सूट देखिए अब आपका मन मानता है कि अलग अलग कलर्स मिल जाते हैं, जैसे पैटर्न एक ही मिल जाएगा सूट का, कलर अलग अलग होंगे, तो आप जैसे चार या पांच सूट इकट्ठे ले लो तो आपको सस्ता तो पड़ जाएगा। फिर फैमिली में एक एक सबको दे दो, है ना? जैसे एक मम्मी ने पहन लिया, एक मैंने पहन लिया, दो तीन रख दिए बेड में। तो इस तरीके से फ़ायदा होता है लेने का। और पैसे की बात है तो देखिए पैसे मैं दूँगी और और ऐसे तो देखिए आपकी बात भी सही थी कि देखो अगर आप ऐसे ही ले लोगे किसी से तो उससे क्या होता है ना, आपसे आगे चीज़ नहीं मंगवाई जाती। अब मैं पैसे बेडशीट के दे दूँगी तो मैं भी रोब से मंगवा सकती हूँ, कल को मुझे कुछ और पसंद आ गया, मुझे पता चला कि गुजरात में सस्ता मिलता है तो सर इतना अगर फेवर कर रहे हैं कि देखो दुकान से वो सामान मेरे तक भिजवा देते हैं और ना मुझे सस्ता मिल जाता है तो उससे ज़्यादा मेरे लिए और फ़ायदा क्या हो सकता है। इधर यहाँ पर मैंने बर्तन सारे धो दिए थे और यहाँ दो तीन बर्तन निकाल के रखे थे क्योंकि विहान जिद कर रहा था कि उसको सैंडविच खाना है। उसने खाना नहीं खाना, बिल्कुल सैंडविच ही खाना है, मम्मी सैंडविच खाना है। तो मैंने सैंडविच मंगवाया था, साथ में फिर मैंने अपने लिए भी खाना मंगवा लिया था। हट जा हट जा, आ गया खाना।
खाना तो आ गया।
हाँ आ गया ना। इधर भैया। हाँ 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 हाँ
चलो इधर रखते हैं। चलो इधर रखते हैं।
निकाल के दूँ, पॉलीथीन दो मुझे। हम्म
नहीं है खाना।
है बेटा, खाना ही है।
क्या? आपका आपका फैमिली है।
ये आपका है। हाँ पहले मैं आपको खोल के देती हूँ, आज ये बाद में खा लेंगे हम। आज
हम
तो रोटी है, ये मिलेगा।
का है मम्मा तो
हाँ
मैं मैं फैमिली का है। मैं ये फैमिली का है।
खा लो।
अच्छा
हम्म अच्छे से खाओ, खाओ, इधर से खाओ, इधर से तोड़ो तोड़ो, टुकड़ा तोड़ो, दांत लगाओ, चबा जा।
Mm.
हम्म खा ले।
I
हम्म खाओ खाओ। इधर आप कमेंट करोगे कि ये जो सैंडविच है ये आपने ये ज़ोमैटो से क्यों मंगवाई, आप दुकान पे जाते ब्रेड ख़रीद के लाते घर पर और फिर घर पर ही बना लेते। तो ये देखिए रायता है और रायता बहुत ही टेस्टी था, यमी था। ये लस्सी टाइप रायता था, इसमें प्याज टमाटर और मिलाया हुआ था और खाने में बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने सबसे पहले ना यही खाया था। तो देखिए मेरे लिए दिक्कत ये थी, मैं जा सकती थी लेकिन दुकान तक मेरे बच्चे की तबीयत ठीक नहीं थी, वो पहले ही बीमार हो रखा है, ठीक है, और इसको मैं दुकान तक कैसे लेकर जाऊँ, आप ये बताइए। मैं अकेली रहती हूँ घर में। ये देखो दाल मखनी है, खाना है, मिक्स वेज थी, रोटी थी, चावल थे। तो मैं ये कह रही हूँ कि मैं अकेली रहती हूँ अभी फ़िलहाल, ठीक है, अपने घर में, अपने बच्चे के साथ। तो अभी मम्मी भी यहाँ पर नहीं है। तो अगर मेरे को दुकान से ब्रेड लेकर आनी है ना तो मैं बच्चे को अकेला तो छोड़ नहीं सकती हूँ इस घर में कि बच्चा है, तीन साल के बच्चे को मैं ताला लगा के नहीं जा सकती हूँ घर में। आप समझिए उस चीज़ को, मुझे अगर लेकर आनी है बच्चे के लिए सैंडविच बनानी है, ब्रेड लानी है तो उसके लिए मुझे दुकान पे बच्चे को साथ लेकर जाना पड़ता। और मैं, आपको पता है कि ना मेरे को कुछ व्हीकल चलाना आता कि मेरे को स्कूटी आती हो चलानी या बाइक आती हो अभी फ़िलहाल तो मुझे पैदल ही जाना पड़ता क्योंकि मैं जिस सोसाइटी में रहती हूँ ना, यहाँ पर आ, कोई भी ना ई रिक्शा वगैरह नहीं चलता, जैसे ऑटो वगैरह पैसे दे के चलता हो वैसा नहीं है, यहाँ पे अलाउड ही नहीं है अंदर चलाना ऐसे। तो यहाँ पे मुझे पैदल चलना पड़ता और पच्चीस मिनट मेरे को यहाँ से अगर मैं अपने घर से दुकान तक ना पच्चीस मिनट पैदल चलती हूँ तब जाके मेरी दुकान आती है और पच्चीस मिनट वापस आने के। तो पचास मिनट पैदल चलवाऊँ बच्चे को, वो भी इतना जब उसके इतना तबीयत ख़राब हो रखी है, उसके खड़े होने की हिम्मत नहीं है, चक्कर खा रहा था वो, चक्कर आ रहे थे उसको, ऐसे में मैं उसको अकेली कैसे दुकान पे ले जाती। तो मुझे जो सही लगा वो मैंने किया। मुझे लगा कि मैं बच्चे के लिए सैंडविच ऑर्डर कर दूँगी तो वो घर पे ही आ जाएंगे, क्योंकि देखो ज़ोमैटो वाले तो घर पे ही डिलीवर करते हैं, तो बच्चे को खिला भी दूँगी। और यहाँ विहान ने एक सैंडविच पूरा कंप्लीट फिनिश कर दिया था, खा लिया था। और ये खाना मैंने साथ में इसलिए मंगवाया क्योंकि जो छोटा ऑर्डर होता है ना वो महंगा पड़ता है। अब ये बड़े ऑर्डर पे ना डिस्काउंट मिल जाता है। ये मेरे ख्याल से मेरे को पड़ा था खाना शायद दो सौ तीस रुपये का ऐसा कुछ था, दो सौ टू थर्टी रुपीज़ में सारा खाना आ गया था। तो इसीलिए मैंने थोड़ा इसमें देखो फिर एक मतलब बड़ा ऑर्डर मंगवा दिया था प्रॉपर, मैंने मील भी ले लिया था। तो ये देखो मैं विहान के लिए नाशपाती काट रही थी, विहान ने बिल्कुल भी नहीं खाई थी, सॉरी नाशपाती नहीं काट रही थी, मेरे को खुद ही याद नहीं रहता। हाँ मैं आलू के वो बना रही थी फ्रेंच फ्राइज़, हाँ अब ध्यान आ गया। तो ये मैंने फ्रेंच फ्राइज़ बनाए थे, विहान ने नहीं खाए थे, थोड़ा एक दो लिए थे, बाकी सारे मैंने ही ख़त्म करे थे। तो ये उस दिन का वीडियो है। उसके बाद तो मैं विहान को डॉक्टर के भी ले गई थी, हॉस्पिटल में बच्चे को दवाई भी दिलवा दी थी, बच्चे का मैंने वो भी करवा दिया था, उसको आराम मिल गया था दवाई लेने के बाद। अभी विहान बस खाने पीने में थोड़ा ढीला चल रहा है, वैसे थोड़ा सा ठीक है। ये ये वायरल इन्फेक्शन था जो मेरी मम्मी के हुआ था, फिर विहान के भी हुआ था और ये पापा जी के भी वहाँ पे हो गया था। तो ये वायरल फैल रखा है, उसी की वजह से थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं थी। तो ठीक है जी, I hope so आपके जो भी क्वेश्चंस थे आपको जवाब मिल गया होगा। यहाँ देखो मैं एडिटिंग कर रही थी दूसरे फ़ोन में और एक फ़ोन से शूट कर रही थी, <laughs> है ना। ये वीडियो शूट भी कर लिया मैंने, दूसरे फ़ोन से बैठी बैठी रसोई में एडिटिंग भी कर लिया था। तो ठीक है जी, चल रही है नेक्स्ट वीडियो में आप सबके कुछ और भी क्वेश्चंस हो आप मुझसे पूछ सकते हो, वीडियो में मैं आपको जवाब दे दूँगी। अपना ध्यान रखिए, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.